हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ निशा। हरी मटर को कैसे स्टोर करके लंबे टाइम तक रख सकते हैं, आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ। बहुत ही इजी तरीका है। तो इस टाइम मार्केट में बहुत ही अच्छी सी मटर मिल रही है, तो मैंने सोचा इसे क्यों ना थोड़ी स्टोर करके रख ली जाए, क्योंकि जो इस मटर का टेस्ट होगा वो अलग ही होता है। सीजनली मटर अलग होती है, तो इस वजह से मैंने ले लिया है दो किलो के करीब मटर। मटर को मैंने बहुत ही अच्छे से दो तीन पानी से, साफ पानी से धुल लिया है। और अब हम ले लेते हैं बड़ा प्रेशर कुकर। जी हाँ, जिसमें हम अक्सर दाल चावल वगैरह बनाते हैं। प्रेशर कुकर लेंगे और सारी मटर को हम ट्रांसफ़र कर लेते हैं कुकर में। बिल्कुल भी हमें मटर में पानी नहीं डालना है। आप देख सकते हैं कुकर को मैंने पूरा ऊपर तक मटर से फिल कर दिया है और लीड लगा देते हैं। जो मैंने मटर को धुला है बस वो ही पानी उतना काफ़ी है इसके लिए, हमें बिल्कुल भी पानी नहीं डालना है। और गैस पे चढ़ा देते हैं कुकर को। बेजल नहीं आने देना है, सिर्फ बेजल जब अच्छे से बन जाती है बस उतना ही हमें इसे पकाना है और तुरंत हमें गैस को ऑफ़ कर देना है। कुकर को नीचे रखेंगे और ठंडा होने का इंतज़ार नहीं करेंगे। सीटी को हम बाहर कर देंगे, जितनी भी प्रेशर बनी होगी इसमें उसे हम निकाल देंगे और सारी मटर को हम टोकरी में ट्रांसफ़र कर देंगे या बड़े बर्तन में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। अगर हम कुकर को ठंडा होने का इंतज़ार करते हैं तो मटर जो है हमारी वो ओवर कुक हो जाएगी, परफेक्ट ग्रीन नहीं रहेगी, इसलिए हमें इसे इतना ही पकाना है। तो इसी तरीके से हम सारी मटर फटाफट से छील भी लेते हैं, बहुत ही जल्दी छिल जाती है मटर। तो आप देख सकते हैं मैंने मटर को छील कर भी तैयार कर लिया। तो फ्रेंड्स, मार्केट में मिलने वाली फ्रोज़न मटर बहुत ही ईज़िली हमारी घर में ही बनकर तैयार हो चुकी है। अब मैं इसे एक पॉलीथीन में ट्रांसफ़र करूँगी और फ्रीज़र में डाल दूँगी। तो ये परफेक्ट इसी तरीके से बनी रहेगी, जैसे वो फ्रोज़न मटर आती है ना, बिल्कुल परफेक्ट वैसी ही हमारी ये घर में ही तैयार हुई है। तो फ्रेंड्स, आप भी इसे एक बार इस तरीके से ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much.